गाइस सबसे पहले तो आप लोग को बताते हैं कि डियागो गार्सिया की लोकेशन कहाँ पर है। तो ये मैप की प्रैक्टिस करो। ये इंडिया आपको दिखाई दे रहा है। इंडिया के अगर आप साउथ की तरफ जाएं और साउथ से स्लाइटली वेस्ट की तरफ जो है वो मूव करें, यानी कि साउथ वेस्ट, तो देखिए हमारा प्यारा सा इंडिया, ये इंडियन ओशन की तरफ हम चलेंगे साउथ और हल्का सा वेस्ट की तरफ मूव करेंगे तो ये मालदीव्स आपको दिखाई देगा। और मालदीव्स के नीचे ही आप देखेंगे तो आपको ये British Indian Ocean territory clearly लिखा है, ब्रिटिश इंडियन ओशियन टेरिटरी। क्या है ये? डियागो गार्सिया। ये वाली जो टेरिटरी है ये क्या है? ये डियागो गार्सिया हमें देखने को मिल रही है, राइट। और ये देखो आप, चागोस आर्चीपेलागो का ये सबसे बड़ा आइलैंड बताया जाता है डियागो गार्सिया। क्या नाम है? डियागो गार्सिया। याद रखिएगा इस नाम को। ब्रिटिश इंडियन ओशियन टेरिटरी हम लोग को देखने को मिल रही है। तो आइए इसी के बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। अच्छा, मैंने भी आपको बताया कि ये ब्रिटिश इंडियन ओशियन टेरिटरी है, तो क्या मैं ये बोल सकता हूं कि ये पर्टिकुलर टेरिटरी जो है वो ब्रिटेन की है, यूके की है? ये एरिया, ये आइलैंड जो हम लोग को देखने को मिल रहा है ये यूके का है? हाँ या ना में बताओ जल्दी जल्दी नीचे कमेंट बॉक्स पे लिखकर। और क्या ये ब्रिटेन का नेवल बेस हम लोग को देखने को मिलता है? बताओ कमेंट बॉक्स पे लिखकर बताओ। तो point to be noted, there are two things that you should know very clearly. कि पहली बात तो ये बिल्कुल सही बात है, क्लियरली मैप में भी ये दिखाई दे रहा है आपको, British Indian Ocean territory clearly लिखा है, तो ब्रिटेन की ये टेरिटरी है। बट आज की डेट की अगर हम लोग बात करें तो आज की डेट में यहां पर यूनाइटेड स्टेट्स का बेस हम लोग को देखने को मिल रहा है। यूनाइटेड स्टेट्स का, ब्रिटेन ने लीज पर ये टेरिटरी, ये आइलैंड जो है वो यूनाइटेड स्टेट्स को दिया हुआ है 2036 तक के पीरियड के लिए। तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको ध्यान में रखना है। सो डियागो गार्सिया के टॉपिक को कवर करते हैं थियोरेटिकली। तो ये आइलैंड जो है वो क्या है? ब्रिटिश इंडियन ओशियन टेरिटरी का आइलैंड है डियागो गार्सिया, और ये ओवरसी टेरिटरी है यूनाइटेड किंगडम की, राइट। विदेशी क्षेत्र के रूप में ये हम लोग को देखने को मिल रहा है इंडियन ओशन में यूके का। तो क्लियरली पहली चीज आपको ध्यान में रखना है, ब्रिटेन का, यूके का ये पार्ट है, ये टेरिटरी हम लोग को देखने को मिल रही है। देखो चागोस आर्चीपेलागो भी आपको ध्यान में रखना है। देखो कई बार क्या होता है, क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि आर्चीपेलागो क्या है, द्वीप, द्वीप समूह। हिंदी में तो पता लगा लोगे द्वीप समूह, यानी कि जो आइलैंड्स है, द्वीप जो है उनका ग्रुप है ये। तो आर्चीपेलागो यानी कि आइलैंड्स का ग्रुप, ग्रुप ऑफ आइलैंड्स को आर्चीपेलागो बोलते हैं। हिंदी में तो बहुत अच्छे से क्लियरली है उसको आपको समझने की भी जरूरत नहीं, याद भी नहीं करना, क्लियरली इस पर्टिकुलर नाम को तोड़ के ही आपको समझ में आ जाएगा कि ये क्या है। बट इंग्लिश के लिए आर्चीपेलागो थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा कि इसका मतलब जो होता है वो है द्वीप समूह, राइट, ग्रुप ऑफ आइलैंड्स। और ये चागोस आर्चीपेलागो का यानी कि चागोस ग्रुप ऑफ आइलैंड्स का सबसे बड़ा आइलैंड हम लोग को डियागो गार्सिया देखने को मिलता है। तो ये पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा। यहाँ पर 60 छोटे छोटे आइलैंड्स हैं चागोस आर्चिपेलागो में, जिनमें सबसे बड़ा डियागो गार्सिया है। और सबसे पहली बार यूरोपियंस जो आए थे वो पोर्चुगीज आए थे इस पर्टिकुलर आइलैंड पे, और फिर उसके बाद फ्रांस जो है वो यहाँ पर आकर सेटल हो गई, फ्रेंच सेटल हो गए। फिर जब नेपोलियनिक वॉर हुआ तब उस समय ब्रिटेन को जो है ये टेरिटरी ट्रांसफर कर दी गई थी। तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। और उसके बाद 1965 में ब्रिटेन ने जो है वो चागोस आइलैंड को मॉरिशस के साथ जो है वो सेपरेट कर दिया, अलग कर दिया, और एक जॉइंट मिलिट्री बेस जो है वो यूनाइटेड स्टेट्स के साथ डियागो गार्सिया में सेटअप कर दिया। तो यूनाइटेड स्टेट्स और यूके इन दोनों ने मिलकर यहां पर अपना एक मिलिट्री बेस सेटअप किया। फिर बाद में जाकर ब्रिटेन जो है इसने तो बोला कि ये आइलैंड जो है वो इसी का ही है, और इसने एक लीज एग्रीमेंट जो है वो रिन्यू कर दिया यूनाइटेड स्टेट्स के साथ और कहा कि यूनाइटेड स्टेट डियागो गार्सिया को 2036 तक यूज कर सकती है। तो दो चीज आपको ध्यान में रखनी है, ये आइलैंड जो है वो यूके का है और एट प्रेजेंट इस आइलैंड पर यूनाइटेड स्टेट्स का मिलिट्री बेस हम लोग को देखने को मिल रहा है। यूनाइटेड स्टेट्स के पास ये आइलैंड लीज पर है ब्रिटेन से। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। तो ये था पूरा वो टॉपिक। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छे से ये टॉपिक समझ में आ गया होगा। Now I S के के बारे में हम लोग बात करेंगे, इस्लामिक स्टेट खुरासन प्रोविंस के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो ये है क्या, कोई मुझे बता सकता है कि क्या है ये I S I S क्या है, कोई मुझे बता सकता है? Islamic State of Iraq and Syria. और हालांकि आप जानते हैं कि ये अब I S I S नहीं बचा, ये सिर्फ I S हो गया है। मतलब पहले इनका ऑपरेशन इराक और सीरिया में चलता था, अब ये पूरा ऑपरेशन अपने अपने मिशन जो है वो पूरे वर्ल्ड पर जो है वो करते हैं। तो आप जानते हैं कि ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन हम लोग को देखने को मिलता है। और आपको बता दें गाइस कि अफगानिस्तान के अंदर जितने भी जिहादिस्ट मिलिटेंट ग्रुप्स हैं उनमें से सबसे खतरनाक, सबसे हिंसक जो ग्रुप है वो ये I S के है, इस्लामिक स्टेट खुरासन प्रोविंस। तो ये चीज आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, राइट। और ये इस्लामिक स्टेट ग्रुप जो I S I S, बाद में जाकर I S जो के नाम से जिसको हम लोग जानते हैं, तो इस ग्रुप का आप कह सकते हैं कि एक रीजनल एफिलिएट है, मतलब सिंपल शब्दों में एक सब ग्रुप है उसका अफगानिस्तान के अंदर I S के। तो ये चीज आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। जनवरी 2015 में इसकी जो है वो शुरुआत होती है I S के की, राइट। और खुरासन की बात करें तो वो एक क्षेत्र हम लोग को देखने को मिल रहा है जो कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच का क्षेत्र है, यानी कि कुछ पार्ट्स, एक ऐसा एरिया पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच का। हालांकि अब ये पूरी तरह से अफगानिस्तान के अंदर हम लोग को ये क्षेत्र देखने को मिल रहा है, या फिर I S के का कंप्लीट ऑपरेशन जो है वो सिर्फ अफगानिस्तान के अंदर हमें देखने को मिलता है, या फिर आप कह सकते हैं कि ये बेस जो है उनका अफगानिस्तान के अंदर है। तो ये एक बेसिक सी चीज थी जिसका एक जनरल सा आइडिया आपको होना चाहिए। Now China Pakistan economic corridor की बात करें तो गाइज ये टॉपिक तो हम लोग इतनी बार कवर कर चुके हैं कि आप मेरे जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं रट चुका होगा आपने इस टॉपिक को। तो देखो आपको दो तीन चीजें ध्यान में रखनी है। Belt and road initiative, one belt one road, पता है ना आपको ये वाली चीज, one belt one road initiative किसका है बताओ? चाइना का ये इनिशिएटिव है। तो चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का ये एक्सटेंशन हम लोग को देखने को मिल रहा है। अच्छा एक क्वेश्चन है आप लोगों से, अरे ये मैप तो दिख ही रहा है, चलो ठीक है, चलो मैप तो आपको दिख ही गया। ये, ये आपको जो दिखाई दे रहा है ये बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का पार्ट है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर ये हम लोग को देखने को मिल रहा है।
चाइना जो है वो पाकिस्तान के जरिए इस इंडियन ओशन क्षेत्र पर, ये अरेबियन सी है ना यहाँ पर, तो यहाँ से नीचे आएंगे अरेबियन सी, तो इस क्षेत्र पर जो है ये अपना कंट्रोल जो है वो स्टैब्लिश कर रही है, राइट। तो वो चीज है इसकी, तो इसने ये कॉरिडोर जो है वो यहाँ पर बनाया। और बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के थ्रू आप जानते हैं कि चाइना जो है वो तीन कॉन्टिनेंट्स के ऊपर ओल्ड सिल्क रूट के माध्यम से, यानी कि रोडवेज के माध्यम से और सी रूट के माध्यम से, मैरीटाइम रूट जिसको कहते हैं, उसके माध्यम से तीन कॉन्टिनेंट्स को जो है वो आपस में कनेक्ट कर रहा है चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव। कौन से कौन से तीन कॉन्टिनेंट्स हैं? एक एशिया, एक यूरोप और एक अफ्रीका। तो ये पॉइंट आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो इनको आपस में कनेक्ट करने पर ये बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव इसका हमें देखने को मिल रहा है। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर इसका पार्ट है। अच्छा, अब ग्वादर जो पोर्ट है ये किसने बनाया? ऑब्वियस ही बात है कि चाइना ने ये पोर्ट बनाया। अच्छा, इसको काउंटर करने के लिए ये बगल में है ईरान, ईरान कंट्री। यहाँ पे हमने कौन सा पोर्ट बनाया उसका नाम नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताया। देखते हैं कि किनको पता है ये वाली डिटेल। बहुत बार इस टॉपिक को मैं मान के चलो यार कुछ नहीं तो मैं खुद ही इस टॉपिक को आप लोग को 25 से 30 बार तो आराम से पढ़ा चुका हूँ, इतनी बार ये टॉपिक रिपीट हुआ है, तो इसकी तो बहुत अच्छी पकड़, बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग आप लोग को होनी चाहिए, स्पेशली रेगुलर स्टूडेंट्स को। तो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो है गाइस ये अनमैनेजेबल हो रहा है, राइट, अनमैनेजेबल हो रहा है। लोकल पा, पाकिस्तानीज जो है वो अनहैप्पी है चाइनीज सोल्जर्स के साथ और सिविलियंस के साथ जो इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट पर कार्य कर रही हैं। तो स्थानीय पाकिस्तानियों की चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे यानी कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर का जो प्रोजेक्ट है इस पर काम कर रहे चीनी सैनिक और चीनी नागरिकों से नाखुश की वजह से सीपीईसी परियोजना को संभालना मुश्किल होता जा रहा है। अब देखिए लोकलाइट्स यहां पर बिल्कुल भी हैप्पी नहीं है, खुश नहीं है इस प्रोजेक्ट को लेकर, राइट, चाइनीज सोल्जर्स को लेकर। अब देखो चाइनीज सोल्जर यहाँ पर आ गए, आपको शायद याद आ रहा होगा मैंने आप लोग को जब बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव बहुत अच्छे से बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किया था तो वी हैव डिस्कस्ड कि uh, इस चाइना जो है वो जैसे ही एक बार ये प्रोजेक्ट को अपने स्टैब्लिश कर देगी फिर बोलेगी कि भैया ये तो मेरा प्रोजेक्ट है, इस पर सिक्योरिटी तो मुझे करनी पड़ेगी, कहीं ये प्रोजेक्ट टूटता ना जाए, खराब ना हो जाए, तो मुझे तो अपनी सिक्योरिटी तैनात करनी पड़ेगी। तो इससे ड्यूअल ऑब्जेक्टिव होगा चाइना का, एक तो ट्रेड में महारत वो हासिल करेगा, राइट, ट्रेड, क्योंकि उसको तो मार्केट मिल जाएगा। देखो मैन्युफैक्चरिंग कंट्री है ये चाइना, इसको अगर पैसे कमाने हैं, इसको पैसे चाहिए तो इसको ट्रेड करना पड़ेगा। और ये क्या कर रही है, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत अपने ट्रेड के ऑब्जेक्टिव को फुलफिल कर रही है। तो ये बात आप सभी लोग जानते हैं, राइट, यानी कि ट्रेड होगा तो इसके पास क्या आएगा, पैसा आएगा। तो इसने क्या किया, एक बड़ा मार्केट तीन कॉन्टिनेंट्स के अंदर अपना स्टैब्लिश कर दिया, आसानी से ये ट्रेड कर सकेगी बिना किसी रुकावट के, क्योंकि पूरा इसी का ही है ना, पूरा रोड इसी का ही है, तो इसी की मनमानी चलेगी, इसी की मोनोपोली चलने वाली है, फर्स्ट पॉइंट। और क्लियरली मोनोपोली जो शब्द मैंने यूज किया है ये गौर फरमाइएगा, आने वाले समय में ये सब चीजें होंगी। आपको याद आ रहा होगा मैंने काफी समय पहले, मेरे ख्याल से 2-3 साल पहले हमने डिस्कस किया था, उस समय से डिस्कस करते आ रहे हैं हम लोग लगातार बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को। तब उस समय भी मैंने क्लियरली आपको उस चीज के बारे में कह दिया था कि इस इनिशिएटिव के बाद जो है वो चाइना अपने सोल्जर्स को तैनात करेगा, और उसने करना शुरू कर दिया है। एक तो ट्रेड वाला इसका ऑब्जेक्टिव फुलफिल हो रहा है और दूसरा सोल्जर्स को तैनात करेगा, तो जब चाहे तब किसी भी कंट्री के ऊपर ये हावा बोल सकता है।
बात समझ रहे हो आप? ये चीज है इसकी। सोल्जर्स अपने तैनात कर देगा, स्पाई करेगा, निगरानी रखेगा दूसरी कंट्रीज के ऊपर, दूसरी कंट्री के इंटरनल अफेयर्स को डिस्टर्ब करने की कोशिश करेगा, राइट। तो ये सब चीजें हैं इसकी। तो अभी देखिए यहाँ पर तैनात है कुछ सोल्जर्स, चाइनीज सोल्जर्स, तो वो बिल्कुल भी खुश नहीं है, चाइनीज सोल्जर नहीं, पाकिस्तानी जो है लोकल रेसिडेंट्स, वो बिल्कुल भी खुश नहीं है इन सोल्जर से, राइट। तो इसको लेकर बहुत दिक्कतें जो है वो चल रही है, इस क्षेत्र को मैनेज करना जो है वो बहुत मुश्किल हो रहा है और इससे पाकिस्तान को मजबूर होकर इलाके में और सैनिक तैनात करने पड़ रहे हैं, राइट। मतलब सिविलियंस को भी शांत करने के लिए और चाइनीज सोल्जर जो है वो किसी भी प्रकार की डिस्टर्बेंस जो है वो क्षेत्र में क्रिएट ना करें, इसलिए पाकिस्तान को यहाँ पर अपने सोल्जर जो है वो तैनात करने पड़ रहे हैं। देखो यार, बर्बादी है चाइना। सभी कंट्रीज को हमने इतना वार्न किया था, श्रीलंका को वार्न किया था, कितनी सारी कंट्रीज को हमने वार्न किया कि भैया मत करो इसके साथ partnership, belt and road initiative के थ्रू एक दिन तुम्हें ये पैसों से भी डुबाएगा और अपनी मनमानी भी तुम्हारे ऊपर चलाएगा और तुम कुछ करना भी पाओगे। और हो ही रहा है पाकिस्तान के साथ। पाकिस्तान बड़ा खुश हो रहा था कि चाइना मेरा पार्टनर है, चाइना मेरा पार्टनर, उसने लॉलीपॉप खिला दी और ऐसी लॉलीपॉप है इतनी कड़वी है कि अब उसको उसके मुंह पे ठूस के रख दी है इसने चाइना ने। अब वो स्टार्टिंग में ऊपर जो है वो बड़ी लॉलीपॉप के ऊपर शक्कर लगी हुई थी तो अच्छा लग रहा था उसको स्टार्टिंग में कि अरे वाह कितनी अच्छी है, जैसे ही थोड़ा अंदर गया अच्छी, अब वो मुंह पे घुसेड़ के रखी हुई है चाइना ने उसके लॉलीपॉप पाकिस्तान के, अब वो अंदर भी नहीं गटक पाया बेचारा। बेचारा क्या भुगतोगे, जो गलती करेगा वो भुगतेगा, राइट। अगर आप आज अपने टाइम को डिस्ट्रॉय कर रहे हो, आपको लग रहा है कि अरे यार अभी तो बहुत टाइम है यार एग्जाम में, फिफ्थ जून 2022 को एग्जाम है, बहुत टाइम है यार अभी तो, अभी तो कोई दिक्कत नहीं है, अभी तो अपन आराम से जो है वो आ, समय जो है वो कर सकते हैं, आराम से अपन घूम सकते हैं फिर सकते हैं। बेवकूफ़ हो तुम लोग। जिस दिन एग्जाम से एक महीने पहले आएगा ना, तीस दिन की जब घंटी बजेगी, उसमें से अधिकतर लोग, मैं मैं जानता हूं ना यार, सेवेंटी परसेंट लोग, सेवेंटी परसेंट वो ये सोचते हैं कि अरे यार एक काम करते हैं, इस साल स्किप कर देते हैं, छह जून से बिल्कुल लगकर तैयारी करेंगे, ऐसी की तैसी चाहे कुछ हो जाए, ऐसी सोच रखते हैं। अभी तो मजा आ रहा है कि अरे चलो दोस्त की शादी है, चलो चल लेते हैं, घर परिवार में किसी के राउंड लगाने चलो चल लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं, अभी तो पढ़ लेंगे, कल पढ़ लेंगे हम, कल पढ़ लेंगे। प्रोकास्टिनेट करोगे, बेवकूफ़ी करोगे बहुत बड़ी, अपने समय को किल कर रहे हो, you are killing your time. And जो भी इंसान अपने टाइम को किल करता है वो इस एग्जाम के अपनी लाइफ में सक्सेस नहीं हो पाएगा। And this is the clear fact. भाई मैं सीधी बात करता हूँ, मैं आपको कुछ आ, कई मैं आपको जो मोटिवेट करता हूँ गाइस, ये इसका मतलब ये नहीं है कि मैं सिर्फ आपको जो है वो सिर्फ मोटिवेट ही करता रहूँ, जैसे काफी सारे लोग करते हैं, मोटिवेट के चक्कर में लोगों को सच्चाई से जो है वो अलग करते हैं। मेरा काम वो नहीं है, मेरा काम है कि आपको बिल्कुल सच्चाई से अवगत कराते रहना हमेशा कि आप जो कर रहे हो, जो गलती कर रहे हो, जो बेवकूफ़ी कर रहे हो, वो मत करो। अपने टाइम को किल करने की जरूरत नहीं है, तैयारी अपनी लग कर करो। 2022 में अगर आप अटेम्प्ट करने के लिए अगर आपने ठान ली, ठान ली है तो ये आपका अटेम्प्ट नहीं होना चाहिए, ये आपका लास्ट अटेम्प्ट होना चाहिए। क्योंकि इसी, इस तरीके से तैयारी करो ना यार कि जिस दिन एग्जाम में बैठने जाओ उससे दो दिन पहले ही आपको क्लियर हो जाए कि मैंने अपनी फोर तैयारी करी है, मेरे पूरा सिलेबस कंप्लीट है, ऐसी की तैसी प्रीलिम्स क्या मेंस भी मैं क्रैक करूंगा तो या करूंगी। ये एटीट्यूड रखो यार, तब आएगा मजा। और, और ये चीज रोज होनी चाहिए कि आज सुबह से लेकर रात तक जो मैंने पढ़ाई करी, मैं रात में सोने से पहले सेटिस्फाइड हूं। ये फीलिंग आनी चाहिए कि I am satisfied कि मैंने इनफ पढ़ाई करी, मैंने, मैंने जो टास्क जो थे मैंने अपने लिए जो सेट किए थे या झा सर ने जो टास्क दिए थे वो मैंने कंप्लीट कर ली है, अब मैं फाइनली आराम से रेस्ट कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। This should be the attitude of every day. हर दिन का ये एटीट्यूड होना चाहिए आपका, राइट? कि और, और दूसरी बात, मत करो यार, मत, मत अभी अपने टाइम को किल करो। ठीक है, लगता है कभी कभी पढ़ाई करते करते लगता है कि यार थोड़ा सा रेस्ट ले लीजिए, तो वो थोड़ा सा ही रेस्ट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि दो दिन पढ़ाई करी तीसरे दिन रेस्ट चाहिए, तीन दिन पढ़ाई करी अरे यार चलो यार घूम के आए यार मजा नहीं आ रहा यार, चलो यार बाहर डिनर करके आए, खाना खा के जाओ, नो डाउट अपने टास्क को कंप्लीट करो, उसके बाद जाओ। और उसके बाद जाना है तो ऐसा नहीं है कि इन्वॉल्व हो जाना है, क्योंकि इन्वॉल्व हो जाओगे तो जो भी पढ़ा है सब खत्म हो जाएगा दिमाग से। सिर्फ एक से डेढ़ साल चाहिए यार, सिर्फ एक से डेढ़ साल अगर लग के तैयारी कर लोगे तो जिंदगी बन जाएगी। चलो आगे की बात करते हैं। तो for the security of Chinese engineer and other working in Bhasha dam, तो भाषा डैम आप ध्यान में रखना, पाकिस्तान में भाषा डैम, भाषा क्षेत्र में, डैम के क्षेत्र में काम कर रहे चीनी इंजीनियर और अन्य लोगों की सुरक्षा के लिए पाकिस्तानी सेना ने 34 विशेष सुरक्षा डिवीजन की 340 इन्फेंट्री ब्रिगेड को तैनात किया है। पाकिस्तान को CPEC China Pakistan economic corridor की सुरक्षा के लिए एक अन्य सुरक्षा डिवीजन बनानी पड़ी है। तो ये सब चीजें उतनी कुछ खास नहीं, बट फिर भी एक जनरल सा आपको आइडिया होना चाहिए। और चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के बारे में आप जानते ही हैं कि 2015 में इसको लॉन्च किया गया था। China Pakistan economic corridor belt and road initiative का ये हिस्सा हम लोग को देखने को मिल रहा है, multi billion dollar belt and road initiative का हिस्सा है ये। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर एक ऐसा प्रोजेक्ट हम लोग को देखने को मिल रहा है, या फिर ओवरऑल बीआरआई जो प्रोजेक्ट हम लोग को देखने को मिल रहा है, ये चाइना का इन्फ्लुएंस जो है, देखिए जो मैं अभी आपको बता रहा था ये थ्योरेटिकली भी लिखा है कि चाइना जो है वो इस प्रोजेक्ट के माध्यम से चाइना क्या कर रही है, फंड कर रही है इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट को। देखो उसने चाइना ने छोटी छोटी कंट्रीज को ये बोला कि आओ हमारे बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को ज्वाइन करो, इसमें हम लोग एक रोड तैयार करेंगे या एक रूट तैयार करेंगे, मैरीटाइम रूट तैयार करेंगे, और उसमें आपको ट्रेड करना आसान होगा। आपके लिए आप, आप, आपको आज जो दिक्कतें आती हैं अपने सामान को एक कंट्री से दूसरी कंट्री में भेजने में, तो आप जो भी country China belt and road initiative का पार्ट होंगी, हिस्सा होंगी, तो वो आपस में सामान जो है आपस में ट्रेड जो है वो कर सकती हैं और ट्रेड, ट्रेड बैरियर्स भी कम हो जाएंगे, राइट। यानी कि जो ड्यूटीज लगती हैं, टैक्सेस लगते हैं, वो भी कम हो जाएंगे। तो इस प्रकार की चीजें जो है वो रखी बीजिंग ने, चाइना ने सबके सामने, सब कंट्री खुश, अरे वाह अरे वाह अरे। फिर चाइना ने बोला कि देखो यार रोड तो बनाना है तो आपको अपना कैपिटल तो लगाना पड़ेगा, फ्री में तो आप आओगे नहीं। हम अगर एक कंपनी शुरू करेंगे तो भैया इस कंपनी के मालिक तो ऐसे ही बन नहीं जाओगे, या पार्टनर ऐसे ही बन तो नहीं जाओगे, पैसे तो लगाना पड़ेगा आपको, तो पैसा लगाओ। अब कंट्री बेचारी छोटा मुंह लेकर चली गई, बोलने लगी अरे हमारे पास पैसा नहीं, हम कैसे करें यार, कमाना तो हमें भी है, हमें भी जो है वो इनकम चाहिए, हमें भी ये आपका प्रोजेक्ट अच्छा लग रहा है, बट हमारे पास पैसे नहीं है। चाइना ने पहले उनको परेशान किया तो थोड़ा पहले तो बता दिया कि पैसे लगेंगे पैसे लगेंगे, फिर बड़ा शाना बना वो, चलो कोई बात नहीं मैं तुम्हारी मदद करता हूँ, I am like your big brother, मैं तुम्हारी मदद करता हूँ, टेंशन मत लो तुम, राइट। बड़े भाई बन के इसने क्या किया, उनको बोला कि चलो एक काम करते हैं, मैं आपको लोन दे देता हूँ, आपका पैसा नहीं है मैं देता हूँ पैसा। अरे ये ब्रिटिश राज के अंदर जो ब्रिटिशर ने जो हरकतें करी थी ना हमारे किसानों के ऊपर, ये सेम चीज हुई।
किसानों को पैसा दिया, पैसा देने के बाद क्या बोला कि आप हमारे लिए जो है वो ये प्रोडक्शन करो। किसान ने प्रोड्यूस किया और, और उसी, उसी को बोल दिया प्रोडक्शन करने के बाद उसी रेट में हमें दोगे जो, जो रोड प्री, जो रेट प्री डिसाइडेड है, जो कीमत पहले से ही हमने डिसाइड करके रखी उसी कीमत में आप हमें देंगे, और हमारे, हमारा, हमें देने के बाद फिर दूसरे को आपको, यानी कि हमारी जो नीड्स है उसको फुलफिल करने के बाद फिर भले ही आप दूसरों को दे सकते हैं। तो ऐसी डील हो गई थी। अब जब इस प्रकार की डील होगी तो नुकसान तो होगा ही ना, और फायदा किसका होगा? एक ही का होगा भाई, जो कंपनी वाला है उसका फायदा होगा। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में सिर्फ फायदा हो रहा है चाइना का हर तरीके से। और इवन मैं आपको सच बताऊं, इसने जो कंट्रीज को जो लोन दिया है ना, हमने मना भी किया था मत लो कोई लोन, मत लो कोई लोन, क्योंकि यार लोन इतना है कि लोन में वो डूबेंगी छोटी कंट्रीज, वो रीपे नहीं कर पाएंगी चाइना को। और चाइना तो पता है चाहता ही है कि कंट्रीज उसको रीपे ना करे। अब आप बोलोगे रेगुलर स्टूडेंट्स को तो पता है इसका आंसर मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ, बट जो नए स्टूडेंट्स है वो बोलेंगे कि सर ये कैसे बोल रहे हो आप, कैसे जो है वो चाइना ये क्यों चाहेगा कि कोई भी है, अगर बैंक भी है, बैंक तो ये चाहेगी ना किसी को लोन दे तो लोन रीपे हो, लोन रिटर्न हो। जैसे मैं हूँ, मैं अगर किसी को पैसा दूं मैं तो ये चाहूंगा ना कि लोन मेरा रीपे हो। देखो गाइस, ब्यूरोक्रेसी का माइंड एक अलग चलता है, अलग तरीके से, ब्यूरोक्रेट्स एक अलग तरीके से चीज़ों को सोचते हैं। अगर उन्हें किसी को फंसाना होता है तो किसी की मदद करके भी फंसा देते हैं, राइट। तो वो, वो वाली चीज़ होती है। अब ये डिप्लोमेटिक चीज़ें हैं, राइट, जो ब्यूरोक्रेसी के अंदर ही होती है। अब आप बोलोगे कि सर ये तो गलत बात है ना, गलत बात है, बट होता है ऐसा, करना पड़ता है। आप जब कल को ऑफिसर बनेंगे, आईएएस आईपीएस बनेंगे, राइट, अगर आपको किसी से इन्फॉर्मेशन अपनी निकालनी है, आप तभी निकाल पाओगे जब आप, आपको उसकी दुखती हुई नस के बारे में पता होगा, राइट। अब जैसे एक व्यक्ति है, ठीक है, एक व्यक्ति है, अब लेट्स से कि कोई एक अच्छा बिजनेसमैन है, बड़ा बिजनेसमैन है, ठीक है। अब इसका कोई दोस्त है, ये कर रहा है घोटाला, लपक के घोटाला, मनी लॉन्ड्रिंग बिजनेस में। जैसे एक अपन एक स्टोरी बनाते हैं, चलो मनी लॉन्ड्रिंग बिजनेस में ये बंदा इन्वॉल्व है, ये बड़े बिजनेसमैन का दोस्त, आपको इसकी एक्टिविटी के बारे में पूरे सबूत चाहिए तो इसके दोस्त को आपको घेरना होगा। अब इस ये बड़ा बिजनेसमैन है, इसको आप घेरोगे तो ऑब्वियस ही बात है कि इसके जो कुछ शौक होंगे, राइट, घर के बाहर वाले हैं, समझ रहे होगे कि शौक होगी मैं बात कर रहा हूँ, तो ऐसे शौक को आपको जो है वो हाईलाइट करना है, फोटो वोटो खींच लो उसके, इसकी जहां पर भी ये जाता आता है, जिस जगह पे भी जाता है, ब्लैकमेल करो, बोलो कि तुम्हारी बीवी तक ये फोटो पहुंच जाएगी, चलो बताओ ये क्या करता है ये, जल्दी बोलो, नहीं तो अभी व्हाट्सएप सेंड कर रहा हूँ अभी के अभी, राइट। तुरंत वो अपने दोस्त की पूरी पोल पट्टी खोल देगा। तो क्या है, आपको दुखती हुई नस पर हाथ रखना जरूरी है। अब चाइना ने क्या गेम खेला, चाइना की डिप्लोमेटिक चीज देखो आप, इसने बोला कोई बात नहीं बेटा मैं तुम्हें लोन दे दूंगा, छोटी कंट्रीज को बोला कोई बात नहीं बेटा लोन दे दिया जाएगा तुम्हें। छोटी कंट्री खुश एकदम स्माइल कर रही है, हमने बोला बेवकूफ है स्माइल कर रहा है, क्योंकि हम समझ, समझते हैं इसके पूरे प्लान्स को, right, we know about it. हमने इतना भी समझाया छोटी कंट्रीज को कि बेटा मत करो, यूरोपियन कंट्रीज को समझाया, हमारी नेबरिंग कंट्री को समझाया कि बेटा मत पड़ो उसके चक्कर में, ये तुम्हारी लंका लगा देगा, बट नहीं मानी, श्रीलंका खुद लंका अपनी लगवाने चली गई, राइट। अब ये लोन देकर करेगा क्या, जब कंट्री लोन नहीं चुका पाएंगी तो उनके ऊपर पहले तो प्रेशर क्रिएट करेगा कि नहीं नहीं चुकाओ चुकाओ, राइट। फिर अप, अपने पूरे मार्केट को उनके ऊपर एक चीज ये करेगा, मैं आपको बता रहा हूँ इसकी चाल बताऊंगा मैं आपको, क्योंकि ये इसकी जो स्ट्रैटेजी चलती है वो एक पैटर्न में चलती है। सबसे पहले तो ये उस कंट्री को बोलेगा चलो, पहले तो डराएगा कि नहीं नहीं ये तो गलत बात है, ऐसा नहीं, इमोशनल ड्रामे होंगे पहले तो, वो तो होता ही है, नॉर्मल सी बात है।
फिर अपने मुद्दे की बात करेगा, इंटरेस्ट की। बोलेगा चलो एक काम करो, तुम अपनी कंट्री के अंदर जितना भी माल होगा, जो भी तुम्हारी कंट्री के अंदर डोमेस्टिक नीड्स की जो आवश्यकता होती है, यानी कि तुम्हारी कंट्री को जिस भी प्रोडक्ट की आवश्यकता होती है, जहां जहां से जिन जिन कंट्री से तुम लेते हो, छोड़ो, सिर्फ हमसे ही लोगे, सिर्फ हमसे ही लोगे, राइट। तो ये एक, एक प्रकार की पेनाल्टी इंपोज हो जाएगी। दूसरी बात, अब भैया लोन रीपे कैसे करें, तो एक काम करो, तुम लोन धीरे धीरे करके रीपे कर देना, वो चलेगा मुझे, मैं तुम्हारे ऊपर प्रेशर क्रिएट नहीं कर रहा हूं, बट अपने मार्केट को ओपन कर दो सिर्फ मेरे लिए, दूसरों के लिए नहीं। फर्स्ट पॉइंट। दूसरा पॉइंट, इंटरनेशनली जब भी, भी मेरी मुझे आवश्यकता होगी तुम्हारी, जैसे कि यूनाइटेड नेशन में किसी चीज पर वोटिंग करनी है, तो जब भी, भी मुझे तुम्हारी आवश्यकता होगी तो मेरे फेवर में ही वोट डालोगे, मेरे फेवर के अगेंस्ट नहीं जाने वाले। ये चीज है। और फिर अब आप बोलोगे सर वो कंट्री मना कर दे तो, कंट्री मना कर दे तो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का हिस्सा ये कंट्री ब्लॉक कर देगा वो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को उस कंट्री के लिए, और जैसे ही ब्लॉक किया वो कंट्री किसी के साथ ट्रेड नहीं कर पाएगी। तो इस प्रकार का चाल है ये, राइट। किसी के साथ प्रॉब्लम्स होना शुरू हो जाएंगी, क्योंकि अब, अब मेरी बात सुनो, ये आप, आपका एक घर है, ठीक है, ये आपका घर है, सामने से अगर किसी ने रोड जो है वो निकाल दी, ठीक है, यहां से किसी ने रोड जो निकाल दी, यहां से किसी ने रोड निकाल दी, पीछे से किसी ने रोड निकाल दी, आप क्या हुए, ब्लॉक हो गए। आपका दिमाग नहीं खराब होगा कि यार ये क्या मजाक चल रहा है? आप बोलोगे नहीं नहीं सर ये तो प्रॉपर्टी तो अच्छी, चौराहा बना दिया आपको, ब्लॉक कर दिया आपको, आप कहीं से भी वो नहीं कर पाओगे। अब उससे, उससे अच्छी चीज मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। ये है, आपने एक रोड जो है वो बना के रखी हुई है, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ लोग हैं, अब भाई आपकी रोड है तो आप जो है वो डिसाइड करोगे ना कौन इस पे चलेगा कौन नहीं चलेगा, पैसा आपने लगाया। अब यहां से इस व्यक्ति को यहाँ, यहाँ पर जो है वो पहुंचना है। अब यहाँ पर एक रोड है और चाइना की रोड है, अब चाइना ने, चाइना ने इस कंट्री को ब्लॉक कर दिया, तो ये कंट्री इस एरिया को जो है वो, वो नहीं कर पाएगी, एक्सेस नहीं कर पाएगी। अरे बहुत तमाम चीजें हैं, चाइना गेम खेलेगा बहुत तगड़ा वाला 2040 के बाद। आप तो जब तक आप ब्यूरोक्रेट बन चुके होंगे देखना इसकी हरकतें जो होने वाली आने वाले समय में, राइट। तो यही चीज है, तो ये इन्फ्लुएंस करेगा पूरी दुनिया भर को चाइनीज फंडेड इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के थ्रू इन्फ्लुएंस करेगा, इन्फ्लुएंस करेगा। ये छोटी सी चीज लिखी हुई है बट इसके पीछे का एक्सप्लेनेशन जो मैंने आपको दिया वो ध्यान में रखना, वो पूरी, क्योंकि इस तरीके का एक्सप्लेनेशन कोई तरीके से नहीं समझाएगा आपको। 3000 किलोमीटर का लंबा चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, इसके अंदर हाईवेज हैं, इसके अंदर रेलवेज हैं, पाइपलाइंस तक हैं इसके अंदर। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर का इवेंचुअली एम ये है कि ग्वादर सिटी को जो है, जो साउथ वेस्टर्न पाकिस्तान में हम लोग को देखने को मिलती है, उसे चाइना की नॉर्थ वेस्टर्न जिंगजियान से जो है वो कनेक्ट करना हाईवेज और रेलवेज के माध्यम से। जिंगजियान याद आ रहा है? जिंगजियान किसके लिए हमें देखने को मिलती है? क्या होता है वहां पे जिंगजियान में, अभी क्या हो रहा है, किस चीज के लिए क्षेत्र जो है वो फेमस है? उइघुर मुस्लिम याद आया कि नहीं आया आप लोग को? उइघुर मुस्लिम याद आ गया तो लिख देना कि हाँ सर याद आ गया था, क्योंकि देखो यार अल्टीमेटली इस एग्जाम में आपको चीजें याद रहनी चाहिए, मेमोराइजिंग पावर आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए। जब ऐसा होगा तब आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा। और मैं इतनी बार आपको पढ़ा चुका हूं कि आपको ऑब्वियस ही बात है कि मेमोराइजिंग पावर आपकी स्ट्रेंथन हो ही रही है। चलो, और बस कंटिन्यू रहो, कंटिन्यू पढ़ते रहो, एग्जाम में सिलेक्शन आपको होके रहेगा। प्रपोज प्रोजेक्ट, जो ये प्रोजेक्ट हम लोग को देखने को मिल रहा है, इसे फाइनेंस किया जा रहा है हेविली सब्सिडाइज लोन के द्वारा। देखो सब्सिडाइज लोन के द्वारा, that will be distributed to the government of Pakistan by Chinese bank. तो वही पा-, पाकिस्तान के साथ भी ये चीज करी। अब देखो इनिशियली शुरुआत शुरुआत में जो आपके कंधे पे हाथ रख रहा है, और क्या पता वो आपके कंधे पे हाथ रख के आपको ये वो काटने की कोशिश कर रहा है, राइट। आप बोलते हैं ना आस्तीन का सांप, तो ये उसी प्रकार की चीजें हैं चाइना की। स्टार्टिंग में तो बहुत अच्छा लग रहा है कि अरे वाह यार ये तो हमारी बहुत अच्छी लॉलीपॉप दे रहा है, कितनी अच्छी लग रही है। थोड़ा सा खाओगे अंदर इतना गं-, गंदा उसने मटेरियल भर के रखा कि आपका दिमाग खराब हो जाएगा, राइट। तो वो वाली चीजें हैं। तो ये इस प्रकार की चीज़ है। और भैया हम क्यों चिंतित हैं? हम इसलिए चिंतित हैं कि भैया तुम अपनी बना रहे हो प्रोजेक्ट, चलो ठीक है, हमने कंट्रीज को बोला, कंट्रीज ने नहीं माना, चलेगा, बट भैया हमारे पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से क्यों लेके आ रहे हो ये प्रोजेक्ट? हमारे पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से प्रोजेक्ट नहीं जाना चाहिए। तो हमारा मेन कंसर्न है कि चलो यार पाकिस्तान तुम्हें चाइना के साथ दोस्ती यारी करनी करो, भाड़ में जाओ, हमें तुमसे मतलब नहीं, राइट। बट हमारे जो डिस्प्यूटेड एरिया है, जो क्षेत्र है जो हमारा है, तुम उसके ऊपर से क्यों इस प्रोजेक्ट को स्टैब्लिश कर रहे हो? तो इसको लेकर हमारी चिंता है। और, और चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो है उसमें यही चीज हम लोग को देखने को मिल रही है कि ये <clears throat> मतलब इस प्रोजेक्ट के थ्रू चाइना का प्लान ये है कि ये सबसे ग्वादर तक जो है वो यानी कि शॉर्टेस्ट रूट इसको मिल जाए, यानी कि ग्वादर के थ्रू ये इंडियन ओशियन क्षेत्र में, यानी कि इंडियन ओशियन पर अपनी प्रेजेंस जो है वो स्टैब्लिश कर सके। तो ये चीज इसकी हमें देखने को मिल रही है, राइट। और ये माना जाता है कि चाइनीज प्रेजेंस जो होगा ये इंडियन ओशियन क्षेत्र में, तो ऑब्वियस ही बात है इसमें चाइना का इन्फ्लुएंस हम लोग को देखने को मिलेगा और हमारा जो इन्फ्लुएंस है उसको कम करने की कोशिश करेगा चाइना, काउंटर करने की कोशिश करेगा। हालांकि इसके लिए हम लोगों ने ऑलरेडी जो है वो इसको काउंटर करने के लिए ईरान के अंदर हम लोगों ने एक चाबहार पोर्ट जो है वो स्टैब्लिश किया हुआ है, सेटअप किया हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ हम लोग को देखने को मिल रही है। हालांकि ये पूरी चीज़ मैं आप लोग को पहले भी पढ़ा चुका हूँ, सेम एज इट इज चीज़ है जो कि अपन ने अभी डिस्कस किया, राइट। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक। उम्मीद करता हूँ कि बहुत अच्छे से ये टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। गाइस हम लोग बात करेंगे United Nation Assistance Mission in Afghanistan के बारे में। हालांकि इस टॉपिक के नाम से ही आपको समझ में आ जाना चाहिए कि पहला पॉइंट तो ये यूनाइटेड नेशन का मिशन है। कहाँ का मिशन है? अफगानिस्तान के लिए मिशन है। किस चीज को लेकर? अफगानिस्तान को असिस्ट करने के लिए, अफगानिस्तान की सहायता करने के लिए। इन सिंपल इन शॉर्ट कि यूनाइटेड नेशन का एक ऐसा मिशन जो अफगानिस्तान की सहायता करने से रिलेटेड है, यह है United Nation Assistance Mission in Afghanistan. Clear? आगे बढ़ते हैं। ये टॉपिक अभी न्यूज में क्यों आया था तो उसको थोड़ी देर से हम लोग जो है वो समझेंगे। पहले जो काम की चीज है United Nation Assistance Mission in Afghanistan के बारे में, इसको हम लोग समझते हैं। तो ये स्टैब्लिश हुई थी कब? 28 मार्च 2002 को। किसके द्वारा? United Nation Security Council resolution 1401 के द्वारा।
ये मेनली स्टैब्लिश की गई थी किस चीज के लिए, तो आपको ये ध्यान में रखना है कि अफगानिस्तान के अंदर सस्टेनेबल पीस और डेवलपमेंट, अफगानिस्तान के अंदर स्थायी शांति और विकास की नींव रखने के लिए इसे बनाया गया था। स्पेशली अफगानिस्तान के जो लोग हैं, राइट, तो वो शांति से रह सकें और स्पेशली उनकी मदद करने के लिए ये मिशन जो है वो लाया गया था। और ओरिजिनल मैंडेट इस मिशन का है वो क्या था, तो 2001 में लाए गए बॉन एग्रीमेंट के इंप्लीमेंटेशन के लिए इसको लाया गया था। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको ध्यान में रखना है कि यूएनएएमए ये एस्टैब्लिश हुई थी 2002 में, स्पेशली किस पर्पस के लिए, तो बॉन एग्रीमेंट, बॉन समझौता जो है उसको इंप्लीमेंट करने के लिए मेनली इसे लाया गया था, राइट। तो ये पॉइंट आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। और हर साल जो है वो उसको रिव्यू किया जाता है, चेक किया जाता है कि ये जो मिशन है ये प्रॉपर तरीके से स्मूथली चल रहा है कि नहीं चल रहा। कंट्रीज की डिमांड के अकॉर्डिंग इसको कई बार चेंज भी किया जाता है, उसकी नीड्स के अकॉर्डिंग उसको चेंज किया जाता है। ये एक इंटीग्रेटेड मिशन है, यानी कि यूनाइटेड नेशन के काफी सारे जो मिशन हम लोग को देखने को मिलते हैं, तो उसके जो ऑब्जेक्टिव्स हैं तो उसको फुलफिल करने के लिए इस मिशन को बनाया गया है। सभी यानी कि अलग-अलग एजेंसी जो यूनाइटेड नेशन की हमें देखने को मिलती हैं, राइट, तो उनके जो मिशंस हैं अफगानिस्तान को लेकर, तो उसको भी इसमें इंक्लूड किया गया। तो यानी कि ये इंटीग्रेटेड मिशन हम लोग को देखने को मिलता है। इसका मतलब ये स्पेशल पॉलिटिकल मिशन है जिसमें और सभी यूनाइटेड नेशन की एजेंसी का मिशन है, फंड्स और प्रोग्राम्स भी सभी इसके अंदर इंक्लूडेड होते हैं अफगानिस्तान के लिए। मल्टी डायमेंशनल वर्क इसका हमें देखने को मिलता है, यानी कि अलग-अलग फील्ड में, अलग-अलग एरियाज में इसका ऑपरेशन कंडक्ट होता है, चाहे वो डेवलपमेंट की बात हो या शांति मेंटेन करने की बात हो, राइट। इंटीग्रेटेड तरीके से जिससे कि अफगानिस्तान को बेटर तरीके से मदद दी जा सके, इस पर्पस के लिए ये मल्टी डायमेंशनल तरीके से काम करता है इंटीग्रेटेड मैनर में ये मिशन। तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। और जैसा मैंने भी आपको बताया कि बॉन एग्रीमेंट के तहत जो है वो यूएनएएमए, राइट, हमें देखने को मिली है, स्टैब्लिश हुई है, यानी कि बॉन एग्रीमेंट को इंप्लीमेंट करने के लिए हुई है। तो अब आप समझ लो बॉन एग्रीमेंट क्या है। तो सिंपल सीधी बात आपको ये ध्यान में रखनी है कि एक ऐसा एग्रीमेंट था जिसको पब्लिक जब तक नहीं किया गया था तब तक इसे साइन किया गया हो। और इस एग्रीमेंट के अंदर हालांकि ये चीज उतनी खास काम की नहीं है, बट फिर भी आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। तो अफगानिस्तान के जो रब्बानी हम लोग को देखने को मिलते हैं, फॉर्मर प्रेसिडेंट अफगानिस्तान के, तो हमें देखने को मिला कि रब्बानी को जो है वो हटा दिया गया था, दरकिनार कर दिया गया था इस एग्रीमेंट से। इवन तालिबान को तो बिल्कुल पूरी तरह से बाहर रख दिया गया था इस एग्रीमेंट से, बॉन एग्रीमेंट से। और बॉन समझौते को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का पूर्ण समर्थन भी प्राप्त है, राइट, फुल सपोर्ट प्राप्त है, क्योंकि उसी के रेजोल्यूशन के थ्रू जो है ये लाया गया था, मतलब ये यूएनएएमए जो है वो बनाया गया था। और बॉन एग्रीमेंट भी उसी, मतलब बॉन एग्रीमेंट को इंप्लीमेंट करने के लिए यूएनएएमए बनाया गया था। तो ऑब्वियस ही बात है यूएनएमए, यूएनएएमए जब एस्टैब्लिश किया यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने, तो हम क्लियरली ये चीज समझ सकते हैं कि बॉन एग्रीमेंट पर भी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने समर्थन दिया था।
और बॉन एग्रीमेंट जो है वो तीन साल का पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव रोड मैप हमें देखने को मिला है और इसने स्टैब्लिश किया इमरजेंसी लोया जिरगा यानी कि ग्रैंड काउंसिल जून 2002 में, राइट। ट्रांजिशनल एडमिनिस्ट्रेशन एस्टैब्लिश की गई और जो कि एक नया कॉन्स्टिट्यूशन है जिसे 2004 से पहले रेक्टिफाई किया गया और प्रेसिडेंट और पार्लियामेंट्री इलेक्शन जो है वो यहाँ पर कंडक्ट हुए 2004 और 2005 में। और United Nation special political mission है क्या, हालांकि इससे भी आपको समझ में आ जाना चाहिए। स्पेशल पॉलिटिकल मिशन मतलब कि ये ऑब्वियसली बात है एक कंट्री के अंदर एक पॉलिटिकल फ्रेमवर्क एस्टैब्लिश करने के लिए ये मिशन जो है वो भेजा जाता है। सिंपल सी चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, उतना कुछ खास इस टॉपिक में है नहीं, बट दो तीन फैक्ट जो मैंने आपको बताए वो थोड़ा सा आप ध्यान में रखिएगा। अब देखिए स्माइल स्कीम की बात करते हैं तो इसमें आपको सिंपल सी दो तीन चीजें समझना है। ये स्माइल स्कीम जो है वो पिछड़े वर्गों के लिए या बैकवर्ड क्लासेस या बेगर्स जो भिखारी लोग जो होते हैं तो उनके लिए ये स्कीम जो है वो मेनली लाई गई है, उनकी सहायता करने के लिए। जो हमारी कंट्री के अंदर जो वल्नरेबल सोसाइटी जो हमने हमें देखने को मिलती है या कम्युनिटी हमें देखने को मिलती है या मार्जिनलाइज इंडिविजुअल जो है उनको सपोर्ट करने के लिए ये स्कीम जो है वो ministry of social justice and empowerment के द्वारा लाई गई है। अच्छा, स्माइल का फुल फॉर्म क्या है? तो एस का मतलब सपोर्ट फॉर, एम मतलब मार्जिनलाइज्ड, आई मतलब इंडिविजुअल, एल मतलब फॉर लाइवलीहुड और ई मतलब एंड एंटरप्राइज। तो स्माइल ये फुल फॉर्म हमें देखने को मिल रहा है। नाम सीजन में आ रहा है कि जो पिछड़ा वर्ग, जो वल्नरेबल वर्ग हम लोग को हमारी कम्युनिटी का देखने को मिलता है, उनको सपोर्ट करने के लिए, उनकी हेल्प करने के लिए स्कीम जो है वो लाई गई है। इस स्कीम के फोकस एरियाज रिहेबिलिटेशन है, राइट, पुनर्वास, इसके अलावा मेडिकल फैसिलिटीज का प्रोविजन ऐड किया जाए, काउंसलिंग की जाए, basic documentation, education, skill development, economic linkages. तो ये एरियाज हैं, इन एरियाज पर ये स्कीम फोकस कर रही है मेनली। और ये सब स्कीम है किसकी, उपयोजना है किसकी, central sector scheme for comprehensive rehabilitation of person engage in the act of begging. Clearly mentioned है कि जो भी लोग बैगिंग एक्टिविटीज में इन्वॉल्व हैं, भिखारी हैं, तो उनको दोबारा से जो है वो मतलब मतलब डेवलप करना उनको और डेवलप करके उन, उनमें स्किल्स वगैरह जो है वो डालकर उनको इस लायक बनाना कि वो कमाई जो है वो कर सकें, राइट। और स्कीम जो है वो इंटीग्रेट इंप्लीमेंट की जाएगी स्टेट गवर्नमेंट यूटी के सपोर्ट के द्वारा, right, local urban bodies, voluntary organisation, community based organisation, institution और भी दूसरी बॉडीज के सपोर्ट से जो है ये स्कीम बताया जा रहा है इंप्लीमेंट की जा रही है। और इंडिया के अंदर बेगर्स की बात करेंगे तो सेंसस 2011 के अकॉर्डिंग हमारी कंट्री के अंदर जो भिखारी हैं वो हम लोग को चार लाख तेरह हजार छह सौ सत्तर देखने को मिलते हैं, जिनमें से दो लाख इक्कीस हजार छह सौ तिहत्तर two lakh twenty one thousand six hundred and seventy three males हैं and one lakh ninety one thousand nine hundred and ninety seven females हैं, राइट। पिछले सेंसस के कंपैरिजन में भिखारियों की संख्या जो है वो ज़्यादा बड़ी है अभी। और वेस्ट बंगाल ने टॉप किया है इस चार्ट में, सबसे ज़्यादा भिखारी वेस्ट बंगाल में है, then Uttar Pradesh, then Bihar, right. तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। और लक्ष लक्षद्वीप के अंदर they have merely two vagrant according to the 2011 census, यानी कि मुश्किल से ही हम लोग को भिखारी देखने को मिलते हैं मालदीव्स में, सॉरी लक्षद्वीप में, सॉरी।
And among the union territories, union territories में नई दिल्ली जो है यहाँ पर सबसे ज्यादा बेगर्स हैं, राइट। उसके बाद फिर हम लोग को चंडीगढ़ देखने को मिलती है। नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में आसाम में सबसे ज्यादा बेगर्स हैं, राइट, और मिजोरम में सबसे कम बेगर हम लोग को देखने को मिलते हैं। तो ये था गाइस पूरा ओवरऑल टॉपिक। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब गाइस बात करेंगे मिड डे मील स्कीम के बारे में। तो इसका नया नाम बताइए, इसका नया नाम जो है वो क्या है, इस टॉपिक को मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। तो पीएम पोषण, तो पीएम पोषण जो है इसका नया नाम हम लोग को देखने को मिल रहा है मिड डे मील स्कीम का, याद रखिएगा। तो बच्चों में कुपोषण यानी कि माल न्यूट्रिशन, रक्त अल्पता यानी कि एनीमिया के गंभीर यानी कि काफी ज्यादा सीरियस या क्रिटिकल स्तर जो है उसको चिन्हित करते हुए केंद्र सरकार द्वारा राज्यों से मध्याह्न भोजन योजना मिड डे मील स्कीम जो अब पीएम पोषण के रूप में जानी जाती है, इसमें बाजरा यानी कि मिलेट्स को शामिल करने की संभावना खोजने का आग्रह किया है। देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो है वो कहा है स्टेट गवर्नमेंट से कि आप जो है वो मेजर जो है वो लेकर आए, ऑप्शन जो है वो लेकर आए, रिसर्च जो है वो करें कि कैसे हम लोग मिड डे मील स्कीम के अंदर या फिर पीएम पोषण, ध्यान में रखो पीएम पोषण के अंदर हम लोग कैसे बाजरे को जो है वो इंक्लूड करें। अब देखिए बाजरा जो होता है, मिलेट्स जो होते हैं वो काफी जो है वो हेल्दी होते हैं। मिलेट्स की बात करें, न्यूट्री सीरियल्स जिनको हम लोग बोलते हैं, इसमें ज्वार आता है, बाजरा आता है, रागी आता है, तो मिनरल्स में काफी रिच होते हैं ये, बी कॉम्प्लेक्स विटामिन में काफी रिच होते हैं, प्रोटीन्स और एंटी ऑक्सीडेंट्स भी इसमें भरपूर होता है, राइट। तो ये एक बहुत ही अच्छी चॉइस जो है वो बताई जाती है कि अगर बाजरा को इंक्लूड कर देंगे तो बच्चों में माल न्यूट्रिशन की, कुपोषण की प्रॉब्लम जो है वो रिड्यूस हो जाएगी। इवन प्रेग्नेंट महिला महिलाओं में भी एनीमिया की प्रॉब्लम जो है वो कम हो जाएगी। अब बात करें पीएम पोषण स्कीम के बारे में या मिड डे मील स्कीम के बारे में, तो ये स्कीम वन मील, एक समय का खाना सरकारी स्कूल में या गवर्नमेंट एडेड स्कूल जो हम लोग को देखने को मिलते हैं, यानी कि ऐसे स्कूल जिनको सरकार के फंड्स या सरकार की सहायता प्राप्त होती है, मदरसास हमें देखने को मिलते हैं जो कि समग्र शिक्षा के अंडर आते हैं, तो ऐसे स्कूलों में बच्चों को एक समय का खाना जो है वो फ्री में दिया जाएगा या गारंटी प्रोवाइड की जाएगी कि बच्चों को एक समय का खाना देना है, राइट, एक टाइम का खाना। तो ये चीज आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। और किन बच्चों को और कौन सी क्लास ग्रुप, तो आठवीं कक्षा तक की, तो ये आठवीं कक्षा भी आपको ध्यान में रखना है। अच्छा, इसका मतलब ये नहीं है कि इससे हायर क्लासेस को मील जो है वो नहीं मिलेगी, मिलेगी, बट आठवीं कक्षा तक गारंटी जो है वो दी गई है कि एक टाइम का कुक्ड मील, पका हुआ खाना जो है वो बच्चों को एटलीस्ट 200 दिन तक एक साल में जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा, यानी कि एक साल में कम से कम 200 दिन तक तो देना ही देना है। तो ये पॉइंट आप ध्यान में रखो, ये फैक्ट फिगर जो है वो थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ये चीज। इसके अलावा ये स्कीम जो है वो किस मिनिस्ट्री के अंडर आती है, तो मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी। नया नाम क्या है इस मिनिस्ट्री का, तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, तो ये चीज आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। ये स्कीम जब लॉन्च हुई थी 1995 में, तो उस समय इस स्कीम को मिड डे मील स्कीम के नाम से नहीं जाना जाता था। 2004 से इस स्कीम को मिड डे मील स्कीम के नाम से जाना जा, जाता है। इससे पहले इस स्कीम को nutritional support to primary education के नाम से जाना जाता था, जो कि एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम ये हमें देखने को मिलती है। और ये नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 के तहत भी कवर की गई है ये फलाना स्कीम। इस स्कीम का ऑब्जेक्टिव क्या है? एक तो भुखमरी की प्रॉब्लम को खत्म करना, कुपोषण की प्रॉब्लम को खत्म करना, ज्यादा से ज्यादा बच्चे स्कूल में एडमिशन लें, स्कूल को अटेंड करें, राइट। सोशलाइजेशन कास्ट के अमंग जो है वो बढ़े, इंप्रूव हो, राइट। आपस में जाति, यानी कि होता है ना कि जाति के आधार पर जो भेदभाव होता है, डिस्क्रिमिनेशन होता है, तो उसको कम करने के लिए, उस गैप को रिड्यूस करने के लिए भी ये स्कीम मददकारी है। एम्प्लॉयमेंट जनरेट करती है ग्रास रूट लेवल पर। अब जहां पर स्कूल होगा वहां पर खाना वगैरह पकाया जाएगा, राइट, तो उसमें एम्प्लॉयमेंट जो है वो दी जाएगी। स्पेशली प्रायोरिटी दी जा रही है महिलाओं को, तो वुमेन एम्पावरमेंट पर भी ये टॉपिक जो है वो काम करता है, राइट, वुमेन एम्पावरमेंट। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। और कुछ नए नियम जो है वो लाए गए हैं मिड डे मील स्कीम या पीएम पोषण स्कीम से रिलेटेड 2015 में। ये कहा गया कि खाना, पका हुआ खाना सिर्फ स्कूल पर ही दिया जाएगा, स्कूल से बाहर जो है वो कहीं और नहीं देना, स्कूल में ही प्रोवाइड कराना है। एंड ये भी कहा गया कि अगर बाई चांस किसी वजह से स्कूल में खाना नहीं मिल पा रहा है, यानी कि वहां पर अगर राशन की कमी हो गई है, कुछ भी एक्स वाई जी फैक्टर हुआ है, जैसे राशन समय पर पहुंच नहीं पाया, खाना नहीं बन पाया, तो स्टेट गवर्नमेंट को फूड सिक्योरिटी अलाउंस जो है वो मतलब आने वाले महीने की 15 तारीख से पहले पहले जो है वो देना होगा। स्कूल मैनेजमेंट कमेटी जो हमें देखने को मिल रही है, स्कूल मैनेजमेंट कमेटी, तो right to free and compulsory education act 2009, इसके अंडर ये कमेटी जो है वो इस स्कीम को मॉनिटर करेगी और इंप्लीमेंट करेगी। तो ये वाला पॉइंट आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा कि मिड डे मील स्कीम या पीएम पोषण को कौन इंप्लीमेंट करता है, मॉनिटर करता है, तो स्कूल मैनेजमेंट कमेटीज, ठीक है। तो ये चीज आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। अच्छा, कुछ चीजें और आपको ध्यान में रखनी है, जैसे कि बच्चे जो है, जैसे कि अगर प्राइमरी स्कूल के बच्चे हैं तो उनको 450 कैलोरी के साथ 12 ग्राम का प्रोटीन जो है वो दिया जा रहा है। यानी कि ये, ये बेसिकली स्टैंडर्ड्स रखे गए कि हर एक बच्चे को एटलीस्ट, यानी कि छोटा बच्चा है, प्राइमरी क्लास तक का बच्चा है तो उसको, मतलब छठी, पांचवी क्लास तक का बच्चा है तो उसको 450 कैलोरी का फूड जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा, जिसमें 12 ग्राम प्रोटीन होना जरूरी है। और अगर वो बच्चा अपर प्राइमरी स्कूल का है तो उसे 700 कैलोरी का फूड जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा, जिसमें 20 ग्राम प्रोटीन होना जरूरी है। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने ये स्टैंडर्ड्स गाइडलाइन जो है वो प्रस्तुत करी हुई है। अच्छा, इसमें दो तीन चीजें और थोड़ा सा ध्यान में रखो कि जो प्राइमरी क्लासेस यानी कि जो पांचवी कक्षा तक के जो बच्चे हैं तो इसमें इन्हें 100 ग्राम फूड ग्रेन प्रोवाइड किया जाएगा, राइट, 100 ग्राम पल्सेस दाल वगैरह प्रोवाइड की जाएगी, 50 ग्राम सब्जी प्रोवाइड की जाएगी, 5 ग्राम तेल और फैट प्रोवाइड किया जाएगा। और अपर प्राइमरी स्कूल के बच्चे अगर हैं तो इन्हें 150 ग्राम फूड ग्रेन प्रोवाइड किया जाएगा, यानी कि 150 ग्राम के आसपास की रोटी वगैरह इस टाइप की चीज, और फिर दाल जो है वो 30 ग्राम, और फिर 75 ग्राम सब्जी और 7.5 ग्राम तेल और फैट जो है वो होना जरूरी है। अच्छा, अलग-अलग स्टेट्स ने और भी इसके अंदर चीज ऐड कर रखी है। कुछ स्टेट ने मिल्क ऐड कर रखा है अलग से, एक ग्लास मिल्क वगैरह, कुछ स्टेट्स ने अंडे ऐड करके रखे हुए हैं। तो अलग-अलग चीज जो है वो अलग-अलग स्टेट्स ने भी अपने हिसाब से इसमें ऐड की हुई है। बट ये स्टैंडर्ड्स है, ये तो होना जरूरी ही है, स्पेशली ये कैलोरी वाला क्लॉज आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। तो ये था गाइस पूरा ओवरऑल टॉपिक। मैं उम्मीद करता हूँ कि बहुत अच्छे से ये टॉपिक आपको क्लियर हो गया होगा, समझ में आ गया होगा। इस क्वेश्चन आएगा कि युक्त धारा क्या है, तो इस पर हम लोग बात करते हैं। तो युक्त धारा मनरेगा के तहत ग्राम पंचायत स्तर पर योजनाओं को सुगम बनाने के लिए एक भू स्थानिक योजना है, जियो स्पेशियल प्लानिंग पोर्टल है, और ये इसरो के जियो पोर्टल भुवन के तहत कार्य करेगा। और भुवन युक्त धारा पोर्टल को ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है। अच्छा, ये चीज तो थियोरेटिकल है, बट इसको आसानी से समझने के लिए और लॉन्ग टर्म तक याद रखने के लिए दो तीन चीजें बस ध्यान में रखो। पहली चीज तो आपको ये ध्यान में रखनी है कि ये एक वेबसाइट है। क्या है? एक पोर्टल है, एक वेबसाइट है। अच्छा, ये वेबसाइट किन की मदद करेगी? ग्राम पंचायत लेवल पर ग्राम पंचायत की मदद करेगी, राइट। और किस पर्पस के लिए? तो मनरेगा की प्लानिंग के लिए। मनरेगा यानी कि Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act. तो आपको पता है ना मनरेगा के बारे में हमने पढ़ा है, 2005 का ये कानून है। ये प्रोग्राम हमें जो देखने को मिलता है, इस प्रोग्राम के तहत 100 डेज की एम्प्लॉयमेंट जो है, मिनिमम 100 डेज की एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड की जाती है गांव क्षेत्र में रहने वाले युवाओं को, राइट। जैसे रोड बनाने के प्रोजेक्ट्स इसमें इन्वॉल्व रहते हैं, कुएं बनाने के प्रोजेक्ट इसमें इन्वॉल्व रहते हैं, इंफ्रा वेरियस इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट इसके अंदर इन्वॉल्व रहते हैं। पता है कि नहीं पता? जिन स्टूडेंट्स को नहीं पता है आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पर लिख दीजिएगा, मैं मनरेगा की लिंक आपको दे दूंगा, क्योंकि मनरेगा के टॉपिक को भी मैं ऑलरेडी पहले कवर करा चुका हूं काफी डिटेल में। तो देखो, मनरेगा के तहत आपको एक चीज पता है कि मनरेगा की पूरी प्लानिंग जो है वो कौन करती है? ग्राम पंचायत प्लानिंग करती है। अब मनरेगा के तहत जो वर्कर्स जो वेरियस इंफ्रास्ट्रक्चर बनाते हैं, जैसे कि रोड बना रहा है, अब ये रोड जो है वो कितनी बन गई, राइट, कितना कार्य कंप्लीट हो गया, तो उसको ट्रैक किया जा सकेगा इस पोर्टल के माध्यम से और बेटर तरीके से प्लानिंग कर सकेंगे ग्राम पंचायत लेवल पर मनरेगा की प्लानिंग हो सकेगी इस पोर्टल के माध्यम से। तो ये पोर्टल युक्त धारा, ये पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा। सिंपल सी चीज, एक ऐसी वेबसाइट जिस वेबसाइट के माध्यम से मनरेगा की प्लानिंग और बेटर की जा सकेगी और तेजी से की जा सकेगी ग्राम पंचायत के द्वारा, ये पोर्टल युक्त धारा है, ठीक है। और ये नया पोर्टल इसरो के भुवन के अंडर हम लोग को देखने को मिल रहा है और इसे ministry of rural development and Panchayati Raj के द्वारा लॉन्च किया गया है। अच्छा, जितने भी एसेट्स तैयार होते हैं, राइट, यानी कि जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर, जैसे कि कुआं बना दिया मनरेगा के तहत वर्कर्स ने, रोड बना दी, राइट, वेरियस इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट कर दिए, बना दिए मनरेगा के तहत, तो जितने भी एसेट बनाए जाएंगे तो उनको जियो टैग किया जाएगा, यानी कि उनकी टैगिंग की जाएगी, जिससे कि मतलब आ, मनरेगा के तहत जो भी फंड रिलीज होते हैं वो सही जगह पे लग रहे हैं कि नहीं लग रहे, तो ऑडिटिंग के समय पर भी उसको ट्रैक किया जा सकेगा। तो ये बेसिकली प्लानिंग, ट्रैकिंग, मॉनिटरिंग सब चीज के लिए पोर्टल जो है वो काम करेगा, राइट। और जो भी प्रोजेक्ट्स बनते हैं मनरेगा के तहत, इंटीग्रेटेड वाटरशेड मैनेजमेंट प्रोग्राम के तहत, पर ड्रॉप मोर क्रॉप और राष्ट्रीय कृषि विकास योजना या फिर सरकार की जो भी स्कीम के तहत जो भी गांव क्षेत्र में जो भी प्रोजेक्ट्स वगैरह स्टैब्लिश होते हैं तो उनकी जियो टैगिंग के लिए ये युक्त धारा पोर्टल हम लोग को देखने को मिल रहा है। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, तो ध्यान रखिएगा इस चीज के बारे में। अच्छा, इस टॉपिक की बात करें तो देखिए गाइस, आपको पता है कि हमारी इंडियन आर्मी अलग ऑपरेट करती है, हमारी इंडियन एयरफोर्स अलग ऑपरेट करती है, राइट, हमारी इंडियन नेवल फोर्स जो है वो अलग ऑपरेट करती है, और हमारी जैसे आर्म्ड फोर्सेस की बात करें तो हमारी कोस्ट गार्ड जो है, इंडियन कोस्ट गार्ड, ये अलग ऑपरेट करती है। तो इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड मतलब कि सबको, specially Indian army, Indian air force, Indian navy, right, तो इन सबको इंटीग्रेट करना है, मतलब इन सबको जो है वो एकीकृत करना है। मतलब कि फॉर एग्जांपल कि एक ही सिंगल हेड हो जो कि इन तीनों सर्विसेज से रिलेटेड डिसीजन जो है वो ले सके, यानी कि ये तीनों सर्विसेज एक के अंडर हो, एक अथॉरिटी के अंडर हो और वो वॉर के समय पर हेल्पफुल हो सके। और इंटीग्रेटेड सर्विस का मतलब जैसे कि इंडियन एयरफोर्स को अगर इंडियन आर्मी की रिक्वायरमेंट है एट अ टाइम, तो तुरंत एक ही मैसेज पर जो है वो रिक्वायरमेंट फुलफिल हो सके, यानी कि सब एक साथ मिलकर वॉर की स्थिति अगर आती है तो वो एकजुट होकर जो है वो मिशन करें या वॉर पर जो है वो निकले। तो ये चीज वैसे तो एकजुट होकर ही निकलते हैं, बट क्या होता है कई बार हमें देखने को मिलता है कि कोऑर्डिनेशन में कमी के कारण कई बार जो है वो डिफिकल्टीज आ, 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 आ जाती हैं। तो इसलिए ऐसी डिफिकल्टी ना आए वॉर के समय पर, तो एक स्ट्रेटेजिक तरीके से हम लोग इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड्स बनाने के ऊपर अभी विचार कर रहे हैं, राइट। यानी कि अभी ये प्लानिंग चल रही है कि इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड जो है वो तैयार की जाएगी इस प्रकार की। आप बात समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो कि एक ही अथॉरिटी के अंदर तीनों फोर्सेस हमारी रहे, राइट, कि और ना ही सिर्फ तीनों फोर्सेस रहे, जैसे कि हमारी इंडियन आर्मी के पास जो वेपन्स है वो वेपन्स जो है वो यूज कर सके हमारी Indian air force, naval force जरूरत पड़ने पर, जब भी रिक्वायरमेंट हो। मतलब कि कुल मिलाकर डिफेंस से रिलेटेड जो भी प्रोक्योरमेंट होता है, जो भी खरीदारी होती है, ये खरीदारी सब आपस में शेयर कर सकें और सब सबके पास भरपूर वेपन्स भी अवेलेबल हो हर टाइप के, जरूरत पड़ने पर, वॉर आने पर ये सब एक दूसरे के वेपन्स जो है वो यूज कर सकें और एक दूसरे के साथ मिलकर समय समय पर एक्सरसाइज, ट्रेनिंग जिसको हम लोग बोलते हैं ड्रिल एक्सरसाइजेस, ये कंडक्ट की जा सके सबके साथ। बात समझ रहे हो? तो ये मेन ऑब्जेक्टिव है इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड का। तो एक मैंने आपको ओवरव्यू दे दिया, अब थ्योरेटिकली इस टॉपिक को हम लोग समझते हैं। तो देखिए अभी जो है वो विचार किया जा रहा है कि क्रिएट किया जाए थिएटर कमांड्स को, कि अगला अगर युद्ध होता है तो हमारी इंटीग्रेटेड तरीके से, यानी कि एकजुट होकर, एकीकृत होकर हम लोग जो है वो लड़ाई लड़ सकें। डिपार्टमेंट ऑफ मिलिट्री अफेयर्स जो कि डिफेंस मिनिस्ट्री के अंदर आती है, इन्होंने कहा है कि तीनों सर्विस जो है वो स्टडी कंडक्ट करें कि मतलब किस प्रकार से हम लोग जो है वो एक स्ट्रक्चर्स तैयार करेंगे इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड का।
और ये कहा गया है कि ये अगले साल 2022 तक ये तीनों सर्विसेज अपनी रिपोर्ट जो है वो जारी करें। यानी कि अभी हमारी Indian air force, Indian army और इंडियन नेवल फोर्स को बोल दिया गया है कि हम फ्यूचर में प्लान करना चाह रहे हैं इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड्स को, यानी कि इंटीग्रेटेड तरीके से जो तीनों फोर्सेज जो है हमारी वो एकजुट होकर मिशन कंडक्ट कर सकें, वॉर पर जा सकें। इसको लेकर आप इंडिविजुअल लेवल पर अभी एक रिपोर्ट तैयार करो कि आप इंडिविजुअल लेवल पर जो है वो किस प्रकार से रिक्वायरमेंट चाहते हो, क्या आपकी डिमांड होनी चाहिए, किस प्रकार से ये इंटीग्रेटेड तरीके से फोर्सेस जो है वो मिशन कंडक्ट करेंगी। तो अभी इंडिविजुअली माना, मांगा है, फिर इन इंडिविजुअल रिपोर्ट को इंटीग्रेटेड तरीके से स्टडी किया जाएगा कि सबकी, यानी कि हर एक इंडिविजुअल फोर्सेस की हमारी क्या डिमांड है या क्या उनके रिकमेंडेशन है, क्या सजेशन है। फिर उसके बाद फाइनली जो है वो इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड को बनाने के ऊपर कार्य किया जाएगा। अभी अप्रैल 2022 तक का समय मांगा गया है। बात समझे आप, ये वाली चीज है। इंडिया की बात करें तो हमारे पास आज की रेट में 19 मिलिट्री कमांड्स हैं, जिनमें से 17 जो है वो सर्विस ओरिएंटेड है और आर्मी और एयरफोर्स के पास सात-सात कमांड है और नेवी के पास 3 कमांड हमारी हमें देखने को मिलती है। और इंडिया के पास ट्राई सर्विस कमांड भी है, Andaman and Nicobar command, right. और इसके अलावा हमारे पास स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड भी है जो कि हमारी कंट्री के अंदर न्यूक्लियर स्टॉक को जो है वो मेंटेन करती है, उसकी देखभाल करती है, राइट। और इंटीग्रेटेड थिएटर, थिएटर कमांड है क्या, तो मैंने आपको एक आइडिया दे ही दिया। तो ये एक यूनिफाइड कमांड है हमारी तीनों सर्विसेज की, Indian air force, Indian navy और इंडियन आर्मी। देखो जनरली हमारी अगर आर्म्ड फोर्सेस अगर आपसे पूछ लें कि आर्म्ड फोर्सेस हमारी कौन सी कौन सी है, तो 3 फोर्स नहीं, हमारी 4 फोर्स है। इसमें हमेशा इंडियन कोस्ट गार्ड को भी ध्यान में रखिएगा, बट यहां पर इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड के लिए तीनों फोर्सेस की स्पेशली बात की जा रही है, राइट, कि एक सिंगल कमांडर के अंडर ये तीनों सर्विसेज अवेलेबल हो, राइट, किसी ज्योग्राफिकल एरिया के लिए, राइट, यानी कि ऐसे एरिया जो कि सिक्योरिटी कंसर्न वाले एरिया है, स्ट्रेटेजिक कंसर्न वाले एरिया है, जैसे कि India Pakistan border, Chinese, India China border, है ना। तो ये एक ऐसे एरिया है जो कि काफी हम लोग को सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से काफी कंसर्न एरियाज देखने को मिलते हैं। तो इन एरियाज पर हम इंटीग्रेटेड सर्विस कमांड जो है वो स्टैब्लिश करें, राइट, यानी कि ऐसी कमांड स्टैब्लिश करें, यानी कि टुकड़ी, आप ये कह सकते हो कि ऐसी टुकड़ी होनी चाहिए, ऐसी हमारी कमांड होनी चाहिए कि वो इंटीग्रेटेड मैनर पर मिशन कंडक्ट करे अपने, राइट। तो ऐसे एक नया कमांड बनाने के ऊपर अभी विचार किया जा रहा है, प्लानिंग चल रही है। और जो कमांडर होंगे ऐसी फोर्सेस के, यानी कि इंटीग्रेटेड फोर्सेस के, राइट, तो ये इनके पास सभी अथॉरिटी होगी रिसोर्सेज को डिस्पोज करने की। जैसे कि फॉर एग्जांपल ये एक अथॉरिटी है, एक कमांडर है, जैसे इंडियन आर्मी को जैसे हेलीकॉप्टर की आवश्यकता है या जेट्स की आवश्यकता है इंडियन एयरफोर्स के, तुरंत उनको जो है वो दे दिया जाएगा। यानी कि जितने भी रिसोर्सेज हैं हमारी तीनों फोर्सेस के पास, ये ये भी रिसोर्सेज शेयर्ड तरीके से जो है वो यूज में लाए जाएंगे। बहुत ही बेहतरीन चीज है, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिल रही है। और इंटीग्रेटेड थिएटर कमांडर जो होंगे वो इंडिविजुअल सर्विसेज के लिए आंसरेबल नहीं होंगे, वो इंटीग्रेटेड सर्विसेज के लिए ही आंसरेबल होंगे। यानी कि वो अब इंडिविजुअल सर्विस को लेकर जो है वो चर्चा नहीं करेंगे, वो इंटीग्रेटेड तरीके से चर्चा करेंगे। तो ये वाली चीज भी बहुत बेहतरीन है। मतलब कुल मिलाकर जो ये अलग अलग सेपरेट सर्विसेज जो है ना हमारे यहाँ, अब इसका फंडामेंटल जो है वो मतलब ऐसा नहीं है ओवरऑल सभी के लिए खत्म किया जा रहा है, कुछ एरियाज के लिए। इसलिए मैंने आपको पहले बता दिया कि कुछ ज्योग्राफिकल एरिया, स्ट्रेटेजिक एरिया, जैसे India Pakistan border, Chinese Chinese India border, China India border, Indo China border, right. तो इन क्षेत्रों पर ये कमांड को स्टैब्लिश किया जाएगा एक कमांडर के अंदर। तो ये कमांडर पूरी तरह से इंटीग्रेटेड तरीके से मिशन को ऑपरेट करने के लिए काम करेंगे, है ना। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिल रही है। अब इससे फायदा जो है वो क्या होगा, एक तो बेटर प्लानिंग हो सकेगी, बेटर मिलिट्री रिस्पॉन्स हो सके, सकेगा और कॉस्ट कम हो जाएगी। बट हाँ, आपको पहले मैं क्लियरली बता दें कि इनिशियली कॉस्ट थोड़ी सी ऊपर जाएगी, क्योंकि जैसे ही ऑब्वियस ही बात है कि ये कमांड जब एस्टैब्लिश होगी तो सभी के पास भरपूर वेपन्स होने चाहिए, भरपूर रिसोर्सेज होने चाहिए, सफिशिएंट सिस्टम्स होना चाहिए। तो उसमें स्टार्टिंग में तो पैसा लगेगा, राइट, ऊपर होगा, बट लॉन्ग टर्म में अगर देखा जाए तो लॉन्ग टर्म में जैसे ही एक बार सभी की रिक्वायरमेंट हमने पूरी तरह से भरपूर भरपूर फुलफिल कर दी है, तो सिर्फ उसको हल्का फुल्का मेंटेन करने की आवश्यकता है। और ऐसे रिसोर्सेज होंगे जो इंटीग्रेटेड तरीके से उपयोग में लिए जाएंगे, एकीकृत तरीके से उपयोग में लिए जाएंगे, राइट। तो ये फिर आने वाले समय में लॉन्ग टर्म में कॉस्ट इफेक्टिव हो जाएगा, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिली और यूनिफाइड अप्रोच ये प्रोवाइड कराएगा आने वाले समय में होने वाले युद्ध के लिए, है ना। और प्रपोजल जो है वो किन किन के द्वारा जो है वो रखा गया, तो जब 1999 का कारगिल युद्ध जब हुआ था तब उसके बाद फिर इस प्रकार का प्रपोजल रखा गया कि यार हमारे पास ऐसी इंटीग्रेटेड फोर्स होनी चाहिए जो वक्त आने पर एक साथ दावा बोल दे सामने वाले के ऊपर, राइट। फिर कारगिल रिव्यू कमेटी ने, ग्रुप ऑफ मिनिस्टर कमेटी ने, नरेश चंद्र कमेटी ने, इन्होंने भी इस प्रकार से जो है वो दिए हैं, रिकमेंडेशन दिए हैं कि ऐसी फोर्सेस जो है वो होनी चाहिए इंटीग्रेटेड तरीके से ऑपरेट करने के लिए। शिकातकर कमेटी का भी ये हम लोग को देखने को मिला था कि रिकमेंडेशन जो है वो आया था। तो ये कमेटी के नाम थोड़े से आप ध्यान में रखो कि इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड को लेकर किन किन कमेटीज ने रिकमेंडेशन अपने दिए हुए हैं। शिकातकर कमेटी ने even chief of defence staff का रिकमेंडेशन भी दिया हुआ है, तो ये वाला पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है, राइट। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक। तो इसी के साथ ये वाला टॉपिक एंड होता है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत अच्छे से ये टॉपिक समझ में आ गया होगा।